दोस्तों, NVS Chandigarh की तरफ से PGT TGT teachers के साथ साथ मिसलेनियस कैटेगरी टीचर और थर्ड लैंग्वेज टीचर और फीमेल स्टाफ नर्स की रिक्रूटमेंट का notification जारी कर दिया गया है। ऑनलाइन ही आपको आवेदन करना होगा। ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया भी इनकी शुरू हो चुकी है। गेस्ट टीचर्स की रिक्रूटमेंट है, मतलब कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस की ये वैकेंसियां आई हुई हैं और सैलरी आपको यहाँ सामने दिखाई दे रही है। PGT को 35,750 रुपये पर मंथ इसमें सैलरी मिल जाएगी अगर नॉर्मल स्टेशन है। अगर हार्ड स्टेशन पे आपकी पोस्टिंग होती है तो 42,250 सैलरी मिलेगी। TGT miscellaneous category teacher FCSA को 34,125 रुपये पर मंथ सैलरी मिलेगी नॉर्मल स्टेशन के लिए। हार्ड स्टेशन के लिए 40,625 सैलरी मिलेगी और यही सैलरी फीमेल स्टाफ नर्स को भी दी जाएगी। तो दोस्तों, इस रिक्रूटमेंट से जुड़ी हुई सारी जानकारी बिल्कुल विस्तार से इनके ऑफिशियल डिटेल्ड notification और ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से आपके साथ इस वीडियो में शेयर की जाएगी। आप वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर से जरूर देखें और ऑल ओवर इंडिया लेवल से टीचर्स रिक्रूटमेंट से जुड़ी अपडेट पाने के लिए हमारे इस यूट्यूब चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लें। तो ठीक है दोस्तों, शुरू करते हैं आज का अपना ये वीडियो। सबसे पहले हम चलेंगे ऑफिशियल वेबसाइट की तरफ। ये है दोस्तों ऑफिशियल वेबसाइट नवोदय विद्यालय समिति चंडीगढ़ क्षेत्र की, चंडीगढ़ RO की ऑफिशियल वेबसाइट है navodaya.gov.in/nvs/ro/chandigarh/en/home/intex.html ये ऑफिशियल वेबसाइट है। या फिर आप गूगल पे टाइप करेंगे NVS RO Chandigarh तो सबसे ऊपर आपको इसी वेबसाइट का लिंक देखने को मिलेगा। या फिर आप नवोदय विद्यालय समिति की ऑफिशियल वेबसाइट जो कि है navodaya.gov.in उस पे जाएंगे, तीन लाइन है, इस पे क्लिक करेंगे, सबसे लास्ट में कॉन्टैक्ट अस पे आएंगे, यहाँ रीजनल ऑफिसेज लिखा हुआ है, आप यहाँ क्लिक कर देंगे तो नवोदय विद्यालय समिति के आठों रीजनल ऑफिस की लिस्ट आपके सामने आ जाएगी और उनकी वेबसाइट भी आपको देखने को मिल जाएगी। ये चंडीगढ़ है, ये चंडीगढ़ की ऑफिशियल वेबसाइट है। आप यहाँ क्लिक करेंगे, NVS Chandigarh RO की ऑफिशियल वेबसाइट की तरफ आप पहुंच जाएंगे। ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको नीचे आना होगा, लेटेस्ट सर्कुलर लिखा हुआ दिखाई देगा, यहाँ मोर सर्कुलर पे आप क्लिक कर लीजिए, ये पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। तो यहाँ देखिए, click here to apply for the post of miscellaneous या creative teachers and female staff nurse on contract basis for JNU under Chandigarh region. आप यहाँ क्लिक करके आवेदन कर सकते हैं और यहाँ क्लिक करके आप इनका डिटेल्ड notification डाउनलोड कर सकते हैं। और यहाँ पर डाटा एंट्री ऑपरेटर की रिक्रूटमेंट भी आई हुई है दोस्तों, कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस की, ध्यान रखिएगा, उसके लिए आपको यहाँ क्लिक करना होगा। बाकी हम यहाँ क्लिक करते हैं, ये डिटेल्ड notification teachers recruitment से जुड़ा हुआ अपने सामने डाउनलोड हो गया है। इनके लिए 5/6/2024 मतलब कल से ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। आवेदन करने की अंतिम तिथि 11/6/2024 है। PGT, TGT, miscellaneous, creative teacher and female staff nurse, counsellor male female and data entry operator की जवाहर नवोदय विद्यालय की तरफ से रिक्रूटमेंट का notification जारी कर दिया गया है। ये एप्लीकेशन फॉर्म के लिंक दिए गए हैं। PGT, TGT except CS का एप्लीकेशन फॉर्म आप यहां से डाउनलोड कर सकते हैं और PGT IT CS का आप यहां से डाउनलोड कर सकते हैं। TGT CS का यहां से, TGT art teacher का यहाँ से, म्यूजिक टीचर, लाइब्रेरियन का यहाँ से, PET का यहाँ से, फीमेल स्टाफ नर्स का यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। मैं एक बार अभी आपको दिखा देता हूँ।
ये देखिए क्लिक here पे जैसे ही मैंने क्लिक किया एक्सटर्नल वेबसाइट की तरफ आपको डाइवर्ट कर दिया जाएगा। तो ये देखिए इस तरह से ये एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड कर सकती हैं। ये सभी के एप्लीकेशन फॉर्म आपको यहाँ से मिल जाएंगे। मैं बैक कर लेता हूँ और डिटेल notification की तरफ वापस चलते हैं। तो यहाँ से तो आप इनकी एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं और ये लिंक है पीजीटी के लिए आवेदन करने के लिए आपको इस लिंक पे क्लिक करना होगा। टीजीटी एक्सेप्ट थर्ड लैंग्वेज के लिए आपको आवेदन करने के लिए इस लिंक पे क्लिक करना होगा। टीजीटी थर्ड लैंग्वेज टीचर्स के लिए अगर आप आवेदन कर रहे हैं तो इस लिंक पे क्लिक करना होगा। मिसलेनियस क्रिएटिव टीचर और फीमेल स्टाफ नर्स के लिए अगर आपको आवेदन करना है तो आपको इस लिंक पे क्लिक करना होगा। तो ये लिंक प्रोवाइड करा दिए गए हैं। जहाँ तक एलिजिबिलिटी क्वालिफिकेशन की बात है, पीजीटी के लिए मास्टर्स डिग्री कंसर्न सब्जेक्ट में आपने कर रखी कम से कम 50% अंकों के साथ और उसी के साथ साथ बीएड आपने कर रखी हो। टीजीटी के लिए ग्रेजुएशन आपने कर रखी हो कंसर्न सब्जेक्ट में 50% अंकों के साथ, उसी के साथ साथ बीएड कर रखी हो, सीटेट भी आपका क्लियर होना आवश्यक है। और पीजीटी और टीजीटी दोनों के लिए हिंदी और इंग्लिश मीडियम में आप बच्चों को पढ़ा पाएंगे, ध्यान रखिएगा। कंसर्न सब्जेक्ट भी यहाँ दर्शा दिए गए हैं, ये आप ध्यान से देख लीजिएगा। लाइब्रेरियन के लिए यूनिवर्सिटी डिग्री लाइब्रेरी साइंस में आपने कर रखी हो और working knowledge of English and Hindi आपके पास होनी चाहिए। एज लिमिट 50 साल इनके लिए निर्धारित की गई है और एक्स NVS या गवर्नमेंट स्कूल टीचर्स है उनके लिए अपर एज लिमिट 65 साल यहाँ निर्धारित की गई है। आपके मेरिट के बेसिस और आपका जो इंटरव्यू कंडक्ट कराया जाएगा उसके बेसिस पे आपका सिलेक्शन किया जाएगा। ये वेटेज दी गई है क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग, तो ये भी आप ध्यान से डिटेल्ड notification से देख सकते हैं। ये सैलरी यहाँ दर्शा दी गई है जो मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में ही आपको बता दी थी। तो ठीक है दोस्तों, कहाँ कैसे जाके आप इनके लिए आवेदन कर सकते हैं, सारी जानकारी बिल्कुल विस्तार से आपके साथ इस वीडियो में शेयर की गई है। डिटेल्ड notification आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड करा दिया जाएगा और हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो ठीक है दोस्तों, आज अभी के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।